बोजपुरी इंडेस्ट्री में इन दिनों अंतरा सिंग प्रियंका को पचाड कर अगर कोई भी गाई का आगे बढ़ रही है तो वो कोई और नहीं बैसिलपी राज है और अगर आगे बढ़ रही है तो विवाद होना लाजमी है वैसे भी हम आपको ये बता दे कि खेसारी लाल यादों से जुड़े जितने भी कलाकार होते हैं उनके साथ विवाद कॉमन होता है कॉमन इसलिए क्योंकि खेसारी के साथ विवादों का बड़ा पूरा नाता रहा है वैसे यहाँ पर हम आपको बताने वाले हैं कि सिलपी कि बहुत ज़ादा ज़रूरत थी तो खेसारी ने साथ छोड़ दिया वैसे आपको यहां हम ये बता दे कि सिल्पी राज भूजपुरी इंडस्ट्री में इन दिनों सबसे ज़ादा पसंद की गाजाने वाली गाईका है और उनके गानों को लोग बहुत पसंद कर रहे हैं और अब सिल्पी राज ने जब फेमस होने के बाद अलग-अलग कमपनियों के साथ गाना स्टार्ट किया तो लोगों को ये बुरा लग गया वैसे सिल्पी ने अपने करियर के शुरुआती दिनों में कुछ कमपनियों के साथ एक करार किया था कि वो 5 साल तक किसी और के आकड़ा चल रहा है सिल्पी राज का सिल्पी राज अपने केरियर के पिक पर है और यहाँ पर अगर वो बाउंडेशन लगाती है कि वो सिर्फ किसी पटिकुलर कमपनियों के लिए गाएंगी तो उनके केरियर की तो बैंड बच जाएगी और ऐसे में सिल्पी राज अपन कर रहे हैं कि वो सिल्पी राज के पती हैं और सिल्पी इन सब मामलों में सिर्फ यही कहती नजर आ रही है कि उन्हें बहुत बुरी तरे से फसाया जा रहा है और तो और जिन लोगों के पास कोई काम नहीं है वो सारे लोग जो उनसे जलते हैं कि वो खेसारी के साथ क्यों इत लोग मिट्टी में मिलाना चाहते हैं खैर ये सारे आरोग जो है सिल्पी राज ने उन लोगों पर लगाया है जो कि उनके खिलाफ है जैसे विवेक पटेल अब हम आपको बता दें कि इसमें एक और नाम विजय चौहान भी आ रहा है जिसके साथ सिल्पी राज के बहुत ही अ करना चाहते हैं कि खेसारी अपनी फेवरिट सिंगर के बारे में कुछ क्यों नहीं बोल रहे हैं खेसारी लाल यादो जो कि अंतरा सिंप्रियंका के साथ सबसे ज़्यादा गाना गाते नजर आते थे आज़कर सिल्पी राज के साथ क्यों गा रहे हैं और सिल्पी राज के पर जो विवाद है वो ये है कि एक music company का contract तोड़ कर बगैर उसे बताय सिलपी किसी और के साथ गाने लगे थी तो भाई यहाँ पर ये भी सवाल उठाया है कि सिलपी राज जो की आज से तो गा नहीं रही है अपने केरियर के शुरुवाती दिनों में जब उन्होंने contract sign किया था और आज की बात की जाये तो खेसिलपी एक बहुत बड़ा नाम बन चुकी है भुचपूरी इंडस्री में उन्होंने कई सालों से अलग-अलग कमपनियों के साथ गाना गाया विवेक पटेल ने वो objection क्यों नहीं लिया जो अब ले रहे हैं ये सबसे बड़ा मुद्दा है ये सबसे बड़ा सवाल है इसे सवाल के लिए ही सभी विवेक पटेल से जवाब मांग रहे हैं कि आज शिल्पी बहुत फेमस हो चुकी है तो उनकी काम्याबी का यहां फायदा उठाया जा रहा है अब बात कर लेते हैं खेसारी लाल यादो की तो आपको बता दें कि खेसारी लाल यादो को लेकर जो लोग ये बोल रहे हैं कि खेसारी सिल्पी के सपोर्ट में नहीं आ रहे हैं और ऐसे ही किसी भी विवाद में क्यों खेसारी लाल यादो पढ़ना चाहेंगे हाँ ये बात और है कि इन दिनों सबसे ज़्यादा सुपर हिट गाने सिल्पी राज के साथ ही खेसारी के है लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि खेसारी हर विवाद में कूदे आप क्या सूचते हैं इस बारे में हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए साथ ही वारे चैनल को सबस्क्राइब करना मिल्गूना मुले